राधे राधे। तो दोस्तों फेसबुक पे अभी 90% लोग कॉपी पेस्ट कंटेंट का यूज कर रहे हैं और इनमें से बहुत सारे लोग अर्निंग भी कर रहे हैं। और दोस्तों मैं सच बात बता रहा हूँ और आप लोग भी ये जानते हो कि एक वीडियो क्रिएटर अपनी जान लगा देता है अपने कंटेंट को मोनेटाइज करने के लिए, चाहे वो फेसबुक पे हो, यूट्यूब पे हो, इंस्टा पे हो या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हो। एक वीडियो क्रिएटर बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता है ताकि उसका कंटेंट मोनेटाइज हो जाए, चाहे वो कॉपी पेस्ट कर रहा हो, चाहे वो ओरिजिनल कंटेंट क्रिएट कर रहा हो। और यहीं पे फेसबुक वीडियोस पे आपसे कुछ गलतियां हो जाती है जिसके कारण आपके फेसबुक पेज पे आपको unoriginal content, partner monetization policy, limited originality या फिर रेस्ट्रिक्टेड मोनेटाइजेशन जैसे पॉलिसी इश्यूज को देखना पड़ता है। और जानते हो अगर आपका पेज मोनेटाइज नहीं है ना तो फिर भी ठीक है, लेकिन अगर आपका पेज मोनेटाइज्ड है तो बहुत ही बड़ी दिक्कत की बात है, क्योंकि उससे आपके पेज पे पॉलिसी इशू आ जाती है और फेसबुक आपके पेज को डीमोनेटाइज कर देता है या फिर रिस्ट्रिक्ट कर देता है आपके मोनेटाइजेशन को। तो इस वीडियो में आपको तीन ऐसे टिप्स बताऊंगा जिससे कि आप अपने पेज पे आए हुए पॉलिसी इश्यूज, कोई भी पॉलिसी इशू हो इन चारों में से आप उसे रिमूव कर सकते हो बहुत ही ईजिली, बिल्कुल ही दो तीन दिनों के अंदर में। तो इस वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करके कमेंट में जरूर बताना कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैं कोशिश करूंगा आपके प्रॉब्लम को कवर करके एक वीडियो बनाने की जिससे आपकी हेल्प हो सके। और दोस्तों एक और इंटरेस्टिंग चीज, अगर आपके पास फेसबुक, यूट्यूब या इंस्टा आईडी है जिसमें बहुत ही अच्छे खासे फॉलोअर्स है और आपके रील्स वीडियोस पे बहुत ही अच्छे खासे व्यूज आते हैं, तो आप इस वीडियो को जाके मेरे अकाउंट पे जरूर देखना। इस पे मैंने डिस्कस किया कि कैसे कम फॉलोअर्स पे और कम व्यूज पे आपको स्पॉन्सरशिप मिल सके, वो भी बिल्कुल ही जेन्युइन तरीके से। डायरेक्ट स्पॉन्सर से आप कनेक्ट कर सकते हो और अपने पेज पे लोगो स्पॉन्सरशिप को इनेबल कर सकते हो। तो इस वीडियो को जरूर देखना। आई बटन पे भी मैंने लिंक दे दिया है और डिस्क्रिप्शन पे भी इस वीडियो का लिंक है, तो आप डिस्क्रिप्शन से या आई बटन से कहीं से भी जाके उसे देख सकते हो। तो इसे ठीक कैसे करते हैं वो जानने से पहले ये जान लेते हैं कि पॉलिसी इश्यूज आती कैसे हैं और इनका मतलब क्या होता है। सबसे पहला होता है अनओरिजिनल कंटेंट। देखो नाम में ही इसका मतलब है अनओरिजिनल, मींस आपका कंटेंट आपका खुद का नहीं है, आप किसी का कॉपी पेस्ट कर रहे हो जो कि फेसबुक पे वो वीडियो पहले से मौजूद है। अब इसके बाद आता है Limited Originality of content. इसका मतलब है कि आप अपने पेज पे ओरिजिनल कंटेंट तो अपलोड कर रहे हो, लेकिन इसके साथ साथ आप किसी का कॉपी पेस्ट भी कर रहे हो, मींस आपका ओरिजिनल कंटेंट लिमिटेड है, ठीक है। इसका मतलब होता है LOC, limited originality of content. अब एक गलती आप लोग करते हो, सेम प्रोफाइल से शेयर करते हो, मींस जिस प्रोफाइल पे आप वीडियोस को अपलोड कर रहे हो, जिस प्रोफाइल से आपने पेज को बनाया है उसी प्रोफाइल से आप वीडियोस को शेयर करो, ये सोच के कि ये शेयरिंग ही तो कर रहे हैं, इससे कोई दिक्कत तो नहीं आने वाली है ना। आप लोग यही सोच के अपने सेम प्रोफाइल से वीडियोस को शेयर करते हो दूसरे पेजेस पे। और एक और गलती करते हो, सेम प्रोफाइल से वीडियो को वॉच करते हो, मींस जिस प्रोफाइल के पेज में आपने वीडियो को अपलोड किया है उसी प्रोफाइल से उस पेज पे जाके आप वीडियो को वॉच कर रहे हो, जो कि एक इनवैलिड प्रैक्टिस है। और फेसबुक की नजर में जैसे ही आप आओगे वो आपके पेज का मोनेटाइजेशन रिस्ट्रिक्ट कर देगा अगर आपका पेज मोनेटाइज्ड है तो, या फिर अगर आपका पेज मोनेटाइज नहीं है तो आपके पेज पे पॉलिसी इशू आ जाएंगे। तो इन सारे प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए तीन स्टेप है जो कि आप सबको फॉलो करने चाहिए अपने पेज के ऊपर, जिससे कि आपका कोई भी पॉलिसी इशू अगर है तो वो हट जाएगा। और अगर आपका पेज मोनेटाइज्ड और रिस्ट्रिक्ट हो गया है या फिर डीमोनेटाइज हो गया है तो वो मोनेटाइज होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएंगे। इस पर मैं कंफर्म कर देता हूं, अगर आपके पास मल्टीपल पेजेस है तभी इन चीजों को ट्राई करना। हो सकता है किसी एक पेज पे अगर आप कर रहे हो तो उस पेज पे वर्क ना करे, क्योंकि ये सारे पेजेस पे वर्क नहीं करेगा, उसी पेज पे वर्क करेगा जिस पेज पे आपने बहुत ही कम कॉपी पेस्टिंग की है या फिर आपने एडिटिंग के ऊपर अच्छे से ध्यान देके उस पर कॉपी पेस्ट किया हो। तो चलिए पहले स्टेप्स के बारे में बात कर लेते हैं, बाद में एडिटिंग की बात करेंगे। तो तीनों स्टेप में पहला नंबर वाला है डिलीट कॉपी पेस्ट कंटेंट। आपके पास जितना कॉपी पेस्ट कंटेंट था आपके पेज के ऊपर, आप उन सबको डिलीट कर दो, बस अपना ओरिजिनल कंटेंट को रहने देना जिस पे आप लाइव आए हो या फिर आपने कोई कोई अपना कंप्लीट वीडियो अपलोड किया है जिस पे आपका फेस हो या फिर वो कंटेंट फेसबुक पे मौजूद ना हो, जैसे कि वॉइस ओवर किया हो आपने किसी वीडियो के ऊपर या कोई voice over video fact video बनाया हो, अगर एग्जाम्पल के तौर पे बात करें तो, तो इन सारी चीज़ों को आप रख सकते हो। बाकी कॉपी पेस्ट जिसमें कंप्लीटली आपका कंटेंट ही नहीं है, किसी दूसरे का फेस है, तो उनको जल्दी से जल्दी डिलीट कर दो। नंबर सेकेंड स्टेप आता है लाइव आना। आपको पाँच से छः दिन तक लाइव करना है, वो भी डेली एक घंटे के तौर पे। एक घंटा एक बार में नहीं करना, मीन्स तोड़ तोड़ के आप लोग अगर एक घंटा कर पाते हो एक दिन में तो बहुत अच्छी बात है, या फिर आप एक लंबा समय तक डेली लाइव आओ, पाँच छः दिन तक लाइव आओ और कोशिश करो अपना चेहरा दिखाने की कैमरे के ऊपर, ताकि फेसबुक को लगे कि ये इंसान, ये पर्टिकुलर इंसान इस पेज का ओनर है और ये पेज इस पर्टिकुलर इंसान का ही है, ये कोई कॉपी पेस्ट का काम नहीं कर रहा है। तो इससे फेसबुक को एक पॉजिटिव मैसेज आएगा। और थर्ड और सबसे कारगर मेथड है हेल्प एंड सपोर्ट। जी हाँ, फेसबुक पे आपको एक हेल्प एंड सपोर्ट का ऑप्शन मिलता है, आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे दिखा देता हूँ। यहाँ से आप अपने पेज के जो भी इश्यू है, पॉलिसी इशू या फिर आपके मोनेटाइजेशन रिस्ट्रिक्ट हुए हैं, ये सारी चीजें यहाँ से ठीक हो सकती है। इन स्ट्रीम एड्स बोल लो या फिर एड्स ऑन रील्स बोल लो, सारी प्रॉब्लम्स का एक ही सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिलेगा। आपको बस हेल्प एंड सपोर्ट पे जाना, वहां पर रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे जाना, लेकिन इससे पहले आप अपने डैशबोर्ड का स्क्रीनशॉट ले लेना जहां पे आपको पॉलिसी इशू शो कर रहा है या फिर मोनेटाइजेशन रिस्ट्रिक्टेड जहां पे आपको दिखाई दे रहा है मोनेटाइजेशन टैब पे, वहां से स्क्रीनशॉट ले लेना और हेल्प एंड सपोर्ट पे आना और यहाँ पे रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे जाना। और जैसे मैंने एड्स ऑन रील्स वाला वीडियो बना के दिखाया था, आप उसको पूरा वॉच कर सकते हो अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो। वहां पे आप जाना सीधे इंक्लूड इन रिपोर्ट पे, वहां पे आप अपने अटैचमेंट को ऐड करना, मींस अपने स्क्रीनशॉट को, और जो डिस्क्राइब एंड इशू वाला जो टैब आपको दिख रहा है, जो विंडो आपको दिख रही है, वहां पे आपको अपने प्रॉब्लम को डिस्क्राइब करना, वो भी इंग्लिश में और वो भी एक लेजिट फॉर्म में, ठीक है। कोई भी अंडरस्टैंड मत लिख देना, ऐसे मत लिख देना I upload reels, demonetize Facebook, monetize Facebook, ऐसे उल्टा पुल्टा मत लिखना। आपको इंग्लिश में कंप्लीट प्रॉपर एप्लीकेशन लिखना है, जैसे कि एड्स ऑन रील्स के लिए लिखा था और उसको फेसबुक को सेंड करना है। तीन से चौदह दिन के अंदर आपको रिवर्ट मिल जाएगा और अगर आपको रिवर्ट नहीं मिलता है तो आप फिर से इसे अप्लाई कर सकते हो जैसे ही आपको रिव्यू रिक्वेस्ट का ऑप्शन मिल जाए तो, ठीक है। ऐसे करके आप रिव्यू के लिए डाल सकते हो अपने पेज को या फिर रिपोर्ट कर सकते हो अपने पेज के बारे में आपको जो दिक्कत आई है। तो अगर आपको ये फॉर्म लिखना नहीं आ रहा है तो आप कमेंट जरूर करना, मैं आपको वीडियो बना के पूरा डिटेल समझा दूंगा कि कैसे आपको फॉर्म लिखना है और कैसे आपको स्क्रीनशॉट लेके रिपोर्ट प्रॉब्लम करना है आपके इन स्ट्रीम एड्स के लिए। ओके, देखो आपको कोई भी इशू नहीं आएगा अगर आप एडिटिंग एक हायर लेवल पे करोगे तो। तो एडिटिंग कैसे करना है इसका ओवरव्यू मैंने आपको पिछले वीडियो पे दिया था कि आपको हाई लेवल एडिटिंग में आपका original video copy paste video के ऊपर रखना है। जैसे कि आप एक रिएक्शन वीडियो बना रहे हो या फिर आप एक क्वेश्चन आंसर वाला वीडियो बना रहे हो। तो अगर इसको कंप्लीटली सीखना है तो इसके लिए भी कमेंट जरूर करना, मैं आपको वीडियो जरूर बना के दूंगा इसके ऊपर। कमेंट में अपने प्रॉब्लम्स बताओ, मैं उसका सॉल्यूशन लेके आऊंगा और ट्राई करूंगा कि आपको हेल्प कर सकूं। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।